हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the Favourite Stock में। और दोस्तों हम आज चार Stocks के बारे में जानने वाले हैं। यस, फोर Stocks के बारे में दोस्तों हम आज जानने वाले हैं, जो कि कल Intraday में, यस, कल हमें Intraday में वो अच्छे खासे एक मुनाफा दे सकते हैं। तो हम यहाँ पर इन सभी Stocks के सबसे पहले नाम जानेंगे, पहला। दूसरा, कहाँ पर हमें एंट्री लेनी है, यस, एंट्री पॉइंट हम जानेंगे। थर्ड, कितना टारगेट होगा वो भी जानेंगे दोस्तों हम, यस, कहां पर आपको टारगेट बुक करना है और कहां पर दोस्तों हमें इसका स्टॉप लॉस लगाना है वो भी हम इस वीडियो में जानेंगे। और इसके साथ ही में दोस्तों इन सभी Stocks में प्रॉफिट बुक करने के लिए या फिर हम इन सभी Stocks को क्यों चूज कर रहे हैं उसके पीछे का रीजन क्या है, कारण क्या है दोस्तों इन सभी Stocks को चूज करने का, वो भी दोस्तों हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम सबसे पहले हम स्टॉक का नाम देखते हैं और लेवल्स देखते हैं सबसे पहले, और then after मैं आपको उसका रीजन बताता हूँ। सो दोस्तों सबसे पहला जो स्टॉक है उसका नाम है एनटीपीसी, आप यहाँ पर नाम देख सकते हैं। तो एनटीपीसी में दोस्तों कल हम अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। अब कैसे बना सकते हैं, तो ये सारी स्ट्रेटेजी जो है वो बेस्ड है दोस्तों शॉर्ट के, मतलब हम पहले सेल करेंगे then after bye करेंगे। कंप्लीटली Intraday स्ट्रेटेजी है, क्योंकि वैसे भी आप सबको पता होगा अगर हम किसी स्टॉक को पहले सेल करते हैं और बाद में बाय करते हैं तो वो Intraday के लिए ही दोस्तों होता है, क्योंकि हम ये काम इक्विटी में कर रहे हैं। ओके, सो पहला स्टॉक एनटीपीसी है। अब सबसे पहले मैं इसका आपको लेवल्स बता देता हूँ कि कहां पर एंट्री लेनी है। सो जो एंट्री पॉइंट होगा दोस्तों, देखिए अभी स्टॉक जो है ट्रेड करते नजर आ रहा है आपको यहाँ पर एक सौ चालीस, एक सौ चालीस पॉइंट वन फाइव, मतलब एक सौ चालीस रुपए पंद्रह पैसे पर दोस्तों ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। आपको एंट्री लेनी है एग्जैक्ट तकरीबन तकरीबन इस लेवल पर 142 के लेवल पर दोस्तों आपको एंट्री लेनी है, मतलब 142 पर आप इसको कल सेल करेंगे। इसके बाद टारगेट कहां पर होगा दोस्तों, तो टारगेट जो होगा दोस्तों इसका वो होगा 134 पर। यस, सो जैसे ही ये स्टॉक 134 के अराउंड जाएगा दोस्तों, तो यहां पर मैं लिख देता हूं 134, ये इसका होगा टारगेट, क्योंकि हम पहले सेल कर रहे हैं, जैसे वो नीचे आएगा तब हमारा प्रॉफिट होगा, तो 134 पे आएगा तो आप इसको बाय कर लेंगे, राइट। इट सिंपल है दोस्तों, आपको एंट्री पॉइंट समझ में आ गया, आपको टारगेट समझ में आ गया। अब दोस्तों देख लेते हैं कि कहां पर हमें स्टॉप लॉस लगाना है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको रीजन बताने वाला हूं कि क्यों हम इसको कल शॉर्ट करने वाले हैं, क्योंकि ये पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों उससे पहले स्टॉप लॉस की बात कर लेते हैं। तो स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा अपना 147।
पर। यस, आपको जो है इसका स्टॉप लॉस जो है 146 पर लगाना है। So 142 is the entry point, right? Entry point 146 जो है वो आपका स्टॉप लॉस है और 134 जो है वो आपका दोस्तों टारगेट है, राइट? तो आपको मेरे ख्याल से ये चीज समझ में आ गई होगी। अब क्यों दोस्तों हम ऐसा कर रहे हैं, क्यों एनटीपीसी कल हम शॉर्ट करने वाले हैं, उसको दोस्तों उसका रीजन क्या है? तो देखिए यहाँ पर दोस्तों एवरेज मीन की स्ट्रेटेजी को अप्लाई कर रहे हैं और एवरेज मीन स्ट्रेटेजी में दोस्तों हम कुछ चीजों और कुछ पैरामीटर्स को देखते हैं, राइट। पहला जो पैरामीटर दोस्तों इसका होता है वो ये होता है कि 200 मूविंग एवरेज जो है दोस्तों उस मूविंग एवरेज से ये स्टॉक ऊपर होना चाहिए, जो कि देखिए मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है, राइट। और 200 मूविंग एवरेज से ये स्टॉक जो है वो आप देख सकते हैं कि ये जो लाइन जा रही है इससे ऊपर ट्रेड कर रहा है, राइट। तो पहला क्राइटेरिया दोस्तों मैच होता है। सेकंड जो क्राइटेरिया है वो है दोस्तों RSI। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर RSI को भी इंप्लीमेंट किया हुआ है और RSI में दोस्तों 14 की जगह मैंने 2 को अप्लाई किया हुआ है। मतलब दोस्तों मैंने सेटिंग में जाकर उसकी सेटिंग चेंज की है और वहां पर 2 किया है और उसके बाद अगर वो 50 से ऊपर होगा देन ये स्ट्रेटेजी दोस्तों वर्क करेगी। देख सकते हैं कि करंटली जो है RSI तकरीबन तकरीबन 75 पर अभी है, मतलब 50 से ऊपर है। दैट मीन्स मतलब दोस्तों सेकंड क्राइटेरिया भी फुलफिल होता है। और थर्ड जो क्राइटेरिया दोस्तों होता है वो ये कि लास्ट डे से करंट डे का जो दोस्तों प्राइस है वो कम से कम 3% से ज्यादा मूव करना चाहिए, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी किया हुआ है। ये चीज दोस्तों आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ये दोस्तों पीछे का इसका लॉजिक है और उस लॉजिक को देखते हुए मैंने आपको एंट्री पॉइंट, एसएल पॉइंट और टारगेट पॉइंट बताया हुआ है। प्लीज नोट डाउन कर लीजिए। कल के दिन जरूर इसको अपने वॉच लिस्ट में डालिएगा और भले ही ट्रेड ना करें, एटलीस्ट वॉच कीजिए कि क्या ये सक्सेसफुल होता है या नहीं। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला जो है स्टॉक वो कौन सा है। चूंकि मैंने अभी आपको पूरी स्ट्रेटेजी बता दी है तो जल्दी जल्दी से क्विकली हम इसके लेवल्स देख लेते हैं। तो सेकंड जो दोस्तों स्टॉक है वो है परसिस्टेंट, राइट। आप यहाँ पर नाम दे सकते हैं परसिस्टेंट। और परसिस्टेंट दोस्तों अभी जो ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है हमें तकरीबन 4287 पर दोस्तों हमें ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अब हमें एंट्री पॉइंट कहां पर रखना है तो चलिए वो भी देख लेते हैं। 4330 मतलब 4330 जो होगा दोस्तों वो इसका एंट्री पॉइंट होगा। सो मैं यहाँ पर मेंशन देता हूं 4330, that is the entry point, right, entry point है। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें एसएल की, कहां पर हमें एसएल लगाना है, सो उसका रहेगा 4460 पर। यस, थोड़ा सा बड़ा एसएल है लेकिन एसएल दोस्तों लगाना बहुत जरूरी होता है किसी भी Intraday पोजीशन में, इसीलिए आप इसको जरूर नोट डाउन कर लीजिए। सो 4460 जो होगा वो इसका होगा दोस्तों एसएल। बात करें टारगेट की, तो टारगेट जो है इसका वो रहेगा 4070 के आसपास। तो दोस्तों ये रहा आपका टारगेट। तो आप इन लेवल्स को दोस्तों नोट डाउन कर सकते हैं। और इसके पीछे दोस्तों रीजन सेम है। पहला रीजन मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि 200 डेज के मूविंग एवरेज के दोस्तों ये स्टॉक ऊपर ट्रेड कर रहा है, पहला। दूसरा RSI हमने यहाँ पर इंक्लूड किया है। और तीसरा दोस्तों ये स्टॉक जो है 3% ऊपर गया है अपने लास्ट डे के क्लोजिंग प्राइस से। सो, इसीलिए दोस्तों हमने इसको चूज किया है एंड सारे लेवल्स मैंने आपको बताए हुए हैं। थर्ड जो स्टॉक है दोस्तों उसका नाम है बाटा इंडिया और इसको दोस्तों हम शॉर्ट करने वाले सारे Stocks जो है दोस्तों हम सभी को शॉर्ट कर रहे हैं, किसी को भी हम बाय नहीं कर रहे हैं, पहले सेल बाद में बाय करेंगे। अभी दोस्तों ये ट्रेड हो रहा है तकरीबन तकरीबन दो हजार दो हजार बहत्तर रुपए के आसपास आप यहाँ पर देख सकते हैं। कहाँ पर दोस्तों हमें एंट्री लेनी है, एंट्री पॉइंट है इसका वो है 2094। प्लीज नोट डाउन 2094 जो है दोस्तों वो है इसका एंट्री पॉइंट, राइट। अगर हम बात करें एंट्री पॉइंट के बाद में इसके एसएल की, तो दोस्तों इसका जो एसएल होगा वो होगा 2156। Yes, please note down two twenty one hundred fifty six जो है दोस्तों वो इसका होगा एसएल। और अगर हम बात करें दोस्तों टारगेट की, तो टारगेट दोस्तों इसका होने वाला है 1970, यस 1970। दोस्तों ये जो है इसका टारगेट होने वाला है, मैं इसको लिख भी देता हूं यहाँ पर। सो टारगेट, ये दोस्तों टारगेट है और लॉजिक सेम जो मैंने आपको बताया हुआ है वही है। तो दोस्तों तीन स्टॉक ऑलरेडी हो चुके हैं। अब चलिए हम देखते हैं कि लास्ट स्टॉक कौन सा है जहां पर हम कल शॉर्ट कर सकते हैं और Intraday में अच्छा सा पैसा कमा सकते हैं। तो लास्ट स्टॉक दोस्तों है वो एम्फेसिस है, आप यहाँ पर नाम दे सकते हैं। अभी दोस्तों ये जो ट्रेड करते नजर आ रहा है तकरीबन 3040 के अराउंड। यहाँ पर आप देखिए क्या होगा इसका दोस्तों, एंट्री पॉइंट जो होगा वो होगा 3070। यस, यहाँ पर मैं आपको लिख देता हूं दोस्तों 370 is a entry point. अगर हम बात करें स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस जो है वो होने वाला है 3162। लिख देता हूं दोस्तों मैं यहां पर 162 is a stop loss, right. बात करें इसके टारगेट की, दोस्तों टारगेट जो होगा वो होगा 2885, 2885 दोस्तों जो होगा इसका टारगेट होने वाला है। So please note down this level. तो दोस्तों ये तीन, दोस्तों ये चार Stocks जो हैं, ये चार Stocks में कल हमें शॉर्ट करके Intraday में अच्छा सा पैसा हम बना सकते हैं। मैंने आपको सारे के सारे लेवल्स बता दिए हैं। प्लीज अगर आप ट्रेड भी ना करें तो एटलीस्ट इन सभी Stocks को वॉच जरूर कीजिएगा और बताइएगा मुझे कि आपको ये चारों Stocks में कितना पोटेंशियल दिखा और आपने यहाँ पर पैसे कमाए कि नहीं कमाए। हालांकि ये सारी दोस्तों जो वीडियो है ये मैं एक एजुकेशनल पर्पज के लिए बना रहा हूँ, प्लीज इसे बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन ना समझें। तो यहाँ से कुछ सीखने के लिए मिला है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो आपको डेली ऐसे ही वीडियोस मिल सकते हैं। अगर आपको ये पसंद आ रहा है वीडियो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में जरूर बताइए। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में। जय हिंद।